तक हम लोग जादा से जादा लोगों को खिला के ही आते हैं क्योंकि दवा दे कि किसी को नहीं आनी है फाइलेरियो याना हाथिपाऊ इस बिमारी सेख सभी को तल्देकि खतरा है खासतोर पर बच्चों को जो फालेरिया से प्रभावी तिलाकों में रहते हैं उत्तरप्रदेश सरकार ने इस वर्ष जन्पद वारानसी को नोनल डिस्टिक के रूप में चेन करते हुए 20 फरवरी 2019 से फालेरिया उन्मोरन के लिए टिपल ड्रग थेपी यानि IDA की सुरुवाद की है यह दवा पुरी तरे सुरक्सित है विद रोल आउट अफ आई दिए वारानसी बिकम्स दिस्टिक इन कांट्री तो अंडर्टेक मास ड्रग अडिनिस्ट्रेशन और MDA अछे विद न्यूव ट्रिपल ड्रग थेरीपी उद्धर प्रदेश प्रदेश में चे जी मोर दन 1,0L,00 केसी ऑफ फालेरिया विद निर्ली 1000 केसी इन वारानसी In the present mass drug administration round, nearly 36 lakh eligible population will be administered IDA medicines. ASHAs, or A&Ms, and health workers play a critical role in raising awareness about these medicines and ensuring that every member in the community consumes these medicines. The idea of the program began in Varanasi Janpad. The idea of our peripheral workers is very important. Our state government employees are very important. Participation of elected representatives and community leaders in the MDA programs can encourage families to come forward and have the medicine to protect them from the disease. The idea of the state government is very important. The state government is very important. सब्सक्राइब तीन हजार समय बनाए गये हैं यह समय घर घर जा रहे हैं और लोगों को इससे बचाओ कि दवाई खिला रहे हैं कि जब भी यह टीम आपके घर आए इसका स्वागत करें खुद परिवार के सदस्यों को यह दवा खिला कर स्वास्त रहें निरोग रहें आये हाँ देखे तो दवा मिले यह सरकार की करप से और दवा शुरप्षित है let's play our part in making our country free from phaileriases and build a healthier future for our children